हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से ashish gautam के साथ adda247 हमारे यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे 20 September की मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ और कैसे क्या रहेगा सेशन वो मैं आपको बता देता हूँ। जा रहे हैं और ये जो 15 सवाल रहेंगे मेरे दोस्त, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल रहेंगे आपके। कुछ एमसीक्यूज ऐसे होंगे जो हम लोगों ने कल न्यूज़ पढ़ी थी उन पर बेस्ड होंगे और कुछ हमारे अलग रहने वाले हैं। इसके बाद हम लोग आज की इंपॉर्टेंट न्यूज़ पर भी डिस्कशन करेंगे। ओके, न्यूज़ भी आपकी आज काफ़ी इंपॉर्टेंट है और सारी न्यूज़ हैं जो, जो न्यूज़ वन लाइनर है उसको वन लाइनर के हिसाब से पढ़ेंगे और जहाँ डिटेल जरूरी है वहाँ मेरे दोस्त उसका एक्सप्लेनेशन भी डिस्कस करेंगे। ओके, सो ऐसे एस्पायरेंट जो bank, ssc, state exam, railway exam, state PCS किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, इन सभी एग्जाम की इन पर बेस्ड या इन पैटर्न, इन एग्जामिनेशन के पैटर्न पर बेस्ड किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं या current affairs आपका रोल प्ले करता है, इवन ssc cgl की भी हम लोग बात कर लेते हैं, तो उन सब के लिए मेरे दोस्त ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। ओके, तो गाइज आज का जो कोट है ये आपकी हेल्थ के अराउंड है। देखो हेल्थ is wealth, ये हम लोग सुनते हुए आए हैं, एहसास हम लोगों को एक समय के बाद होता है। Health is wealth, health is wealth. देखो आज, आज का वक्त है, हम लोग यूथ हैं तो हम लोग हाथ पैर मारते हैं और हमारे को अगर थोड़ी भी परेशानी भी होती है तो हम उसको नज़रअंदाज कर देते हैं। तो देखो इसको इस तरीके से ही समझ लो मेरे दोस्त कि आप जब खाना बना रहे होते हो तो आप चाहते हो कि और अच्छे अच्छे मसाले डलें, ठीक है, अच्छे अच्छे इंग्रेडिएंट्स डलें, ओके, अच्छी अच्छी चीज़ें डालें, तब जाकर मेरे दोस्त जीवन में बेहतरीन स्वाद आता है। ठीक है, यही तो होता है। सॉरी, जीवन में क्या कहूँ, कोई भी सब्जी में या कोई भी खाने के पकवान में मेरे भाई तब जाके स्वाद आता है। ओके, ऐसे ही आपका जीवन है मेरे दोस्त। आप अपनी लाइफ में जितना बेहतर इंग्रेडिएंट्स डालोगे ना, जितने बेहतरीन मसाले डालोगे, उतना बेहतरीन आपको मेरे दोस्त स्वाद आएगा। ओके, लेकिन ये जो स्वाद होता है ये हमारा इंस्टेंट नहीं होता खाने की तरीके से, ये आपको पैरेलल मेरे दोस्त ये रिलीफ देता रहता है। लेकिन जब ये चीजें खराब हो रही होती है ना, आप अच्छी अच्छी चीजें इन्वेस्ट नहीं कर रहे होते अपनी हेल्थ पे, अपनी लाइफ पर, तब जाकर कहीं ना कहीं मेरे दोस्त आपको धीरे धीरे एहसास होता है, अरे यार काश मैं कर लिया होता। जैसे अभी एक झुंझुनवाला साहब का एक स्टेटमेंट आया था, इनका निधन हो गया, कि मेरा वर्स्ट जो इन्वेस्टमेंट रहा था वो मेरी हेल्थ रहा था। अगर मैंने हेल्थ पे ध्यान दिया होता तो मैं बहुत बेहतर और कर सकता था। तो दोस्त एक बात हमेशा याद रखना कि अपनी हेल्थ को पहली प्रायोरिटी आपको देनी है। अगर हेल्दी है तो आप दोस्त कुछ भी पा सकते हैं, हेल्दी है ना तो आप कुछ भी पा सकते हैं, और अगर हेल्थ खराब होती है ना तो पाते पाते भी बहुत कुछ रह जाता है, समझ रहे हो। तो अपनी हेल्थ पे ध्यान दीजिए, हेल्थ बहुत जरूरी है, बाकी सारी चीजें सेकेंडरी है। ओके, पहली प्राइमरी, चाहे वो मानसिक हो मेरे दोस्त, मेंटल हेल्थ हो, चाहे वो फिजिकल हेल्थ हो, कैसी भी हेल्थ हो, ये आपकी बेहतर होनी चाहिए। इन दो चीजों पे आपकी पहली प्रायोरिटी है जो काम करना है। ठीक है, everything is secondary, everything is secondary, priority should be mental health and your physical health. Okay, सो आई होप यार तुम लोग समझोगे, क्योंकि मैं इस पर काफी समय नहीं दे पाता हूँ हेल्थ पे, तो इसके लिए मेरे को कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं फेस करना पड़ता है, ठीक है। सो आज तो वैसे भी मेरा लीव पर ही हूँ दोस्त, फिर बट फिर भी मैं सेशन ले रहा हूँ कि मैं यानी यार सेशन गलती से भी मिस नहीं होना चाहिए, ठीक है। सो गाइज यार अगर एफर्ट पसंद आए तो प्लीज यार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना, ओके। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। बाकी हमारे किसी भी पेड बैच में आपको एडमिशन लेना है, किसी भी पेड बैच में, इवन ए टू जेड, चाहे bank महापैक हो, चाहे ssc महापैक हो, चाहे हमारी कोई लाइव क्लास हो मेरे दोस्त, ओके, इवन कोई भी सिंगल बैच हो, किसी भी एग्जामिनेशन से रिलेटेड, चाहे हमारी कोई भी मेंबरशिप हो, उसके लिए आप कर क्या सकते हैं, वाई वन सिक्स एट अपने भाई का कोड यूज कर सकते हैं, मैक्सिमम डिस्काउंट 78% है, आपको मिल जाएगा, ओके। बाकी आपको टेस्ट सीरीज, ई बुक्स या प्रिंटेड बुक्स चाहिए, उसके लिए कोड है Y one six eight S code. पहले सवाल पे आते हैं। Pranav Anand become India's 76th chess grand master, he is from which state? तो प्रणव मास्टर जो है ये कर्नाटक से हैं, ओके। प्रणव कुमार, प्रणव कुमार ये कहाँ से हैं? ये कर्नाटक से हैं। प्रणव आनंद, यार क्या बोल रहा हूँ, प्रणव आनंद जो है ये कर्नाटक से हैं और ये दो सौ सेवेंटी सिक्स्थ ग्रैंड मास्टर बन गए, ओके, सेवेंटी सिक्स्थ, छिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने। एग्जामिनर बहुत बार पूछता है भाई, ग्रैंड मास्टर बहुत बार पूछा जा चुका है किस नंबर के ग्रैंड मास्टर कौन बने, तो इनका नाम याद रखना, ओके। आगे देखना, इंडिया रेटिंग ने जो इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट है 2022-23 के लिए घटाकर कितने प्रतिशत कर दी है? बताइए दोस्तों। इंडिया रेटिंग ने इंडिया की जो जीडीपी ग्रोथ रेट है 2022-23 के लिए 7% से घटाकर कितने प्रतिशत कर दी है? तो इन्होंने ये आकी है, इनका कहना है कि 6.9% रहने का अनुमान है, 6.9%, 6.9%। Which bank ranked 63rd on the best workplace in Asia 2022? Okay, तो जो ग्रेट प्लेस टू वर्क, इसके द्वारा एक लिस्ट रिलीज की गई है जिसमें बेस्ट वर्क प्लेस के मामले में एशिया में जो bank है हमारा वो एक सिक्सटी थर्ड प्लेस पे रहा है, ओके। सवाल यहाँ पर यह है इस bank का नाम क्या है? तो इस bank का नाम है दोस्त federal bank, okay. Great place to work में ये सिक्सटी थर्ड प्लेस पर है, सिक्सटी थर्ड प्लेस पे। यूनिसेफ ने अभी हाल फिलहाल वेनेसा नकाते को, किसको मेरे भाई, वेनेसा नाकाटे को क्लाइमेट एक्टिविस्ट है और इनको गुडविल एम्बेसडर बनाया है, ठीक है। तो जो United Nation Children Fund UNICEF, उसके गुडविल एम्बेसडर का नाम क्या है? Vanessa Nakate, okay, Vanessa Nakate, fine, इनका नाम याद रखना Vanessa Nakate. And she is from which country? Uganda. ये युगांडा से है। कहां से भाई? युगांडा से, ओके। अगला देखना, who has been selected chairman and managing director of NLC India Limited? NLC India Limited के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर का नाम क्या है? ओके, जिनको नियुक्त किया गया है तो प्रसन्ना कुमार मोटूपल्ली, ओके, प्रसन्ना कुमार मोटूपल्ली को एनएलसी इंडिया लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में चुना गया है। Who has been re-elected as the president of Angola? Angola के राष्ट्रपति के रूप में किसको नियुक्त किया गया, किसने शपथ ली है? तो भाई यह है जाओ लोरेनको, ओके, जाओ लोरेनको, इनको प्रेसिडेंट चुना गया अंगोला का, अंगोला का प्रेसिडेंट। कौन सा स्टेट और यूनियन टेरिटरी है जिसको इंडिया का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश नियुक्त किया गया है? ओके, या डिक्लेयर किया गया, घोषित किया गया है। तो किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश को भारत का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश, स्वच्छ सुजल प्रदेश घोषित किया गया है? ठीक है, सो भाई आंसर बनता है यहाँ पर Andaman Nicobar island. Okay, Andaman Nicobar island, इसको भारत का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश घोषित किया गया। ओके, नेक्स्ट, बेंगलुरु एफसी ने मुंबई एफसी को हराकर 131वां जो एडिशन रहा है डूरंड कप का वो अपने नाम कर लिया है। इसका पहला और कुल मिलाकर ये जो 131वां डूरंड कप रहा था ये बेंगलुरु एफसी ने जीता है मुंबई एफसी को हराकर। फर्स्ट जो एडिशन रहा था इस कंपटीशन का ये कब खेला गया था? फर्स्ट एडिशन इस कंपटीशन का कब खेला गया था बताइए दोस्तों। बहुत बढ़िया भाई, आंसर दीजिए फटाफट, कब खेला गया था पहला? नाइनटीन, एटीन एटी एट में। ओके, 1888 में, 1888 में। अगला सवाल देखना, जितेंद्र सिंह ये इंडियन डेलीगेशन भारतीय प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व करेंगे global clean energy action forum में। ओके, और ये किस देश में रहेगा? तो यूएसए में। ओके, तो यूएसए में भारतीय प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व करने जा रहे हैं जितेंद्र सिंह और इवेंट का नाम है global clean energy forum, global clean energy forum. Okay, global clean energy forum. Next, Reliance general insurance, यहां तक हम लोगों के कल की न्यूज थी, कल हम लोगों ने नौ न्यूज पढ़ी थी, अब छह आज के सवाल है ये। ठीक है, रिलायंस जनरल इंश्योरेंस ने किस कंपनी के साथ पार्टनरशिप करी है customized, customi-, customizable health insurance product available कराने के लिए? ओके, तो हेल्थ इंश्योरेंस प्रोडक्ट अवेलेबल कराने के लिए रिलायंस जनरल इंश्योरेंस ने किस कंपनी के साथ पार्टनरशिप करी है? किस कंपनी के साथ पार्टनरशिप करी है भाई बताइए दोस्तों, किस कंपनी के साथ ये पार्टनरशिप रही है? बहुत बढ़िया, ओके, ये इनकी पार्टनरशिप रही थी पेटीएम के साथ। ओके, सो पेटीएम के साथ रिलायंस जनरल इंश्योरेंस का कोलैबोरेशन रहा था। फाइन, कस्टमर को जो हेल्थ इंश्योरेंस प्रोडक्ट है वो अवेलेबल कराने के लिए। इंडियन वॉर वेसल, इसका नाम है आईएनएस तरकस। ओके, इसने अभी हाल फिलहाल नाइजीरियन नेवी के साथ एक ज्वाइंट मैरीटाइम एक्सरसाइज रही थी उसमें पार्टिसिपेट किया। What is the capital of Nigeria? Nigeria की राजधानी क्या है? भारतीय युद्धपोत आईएनएस तरकस ने नाइजीरियाई नौसेना के साथ समुद्री, संयुक्त समुद्री अभ्यास में भाग लिया। नाइजीरिया की राजधानी क्या है? ठीक है, नाइजीरिया की कैपिटल है अबूजा। अबूजा इसकी कैपिटल है, करेंसी है नायरा चलती है। Okay, Abuja capital, currency naira. Who has been appointed as the member of IRDAI, Insurance Regulatory Development Authority of India? Okay, Insurance Regulatory Development Authority of India के मेंबर के तौर पर किसको चुना गया? ओके, इसका आंसर करना दोस्त। IRDAI insurance regulatory development authority of India के चेयरमैन नहीं पूछ रहा हूं मैं, मेंबर पूछ रहा हूं कि मेंबर के तौर पर किसकी नियुक्ति रही है। Who has been elected as a member of IRDAI insurance regulatory development authority of India. Okay, तो इनका नाम है मेरे भाई Thomas M Devasia. Okay, Thomas M Devasia, Devasia. Next, Society of Indian Automobile Manufacturer has elected whom as its new president for the fiscal year 2022-23। तो वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए Society of Indian Automobile Manufacturers, okay, Society of Indian Automobile Manufacturers, इसने किसे अपना नया अध्यक्ष चुना है? तो दोस्तों इनका नाम है विनोद अग्रवाल। ओके, विनोद अग्रवाल, विनोद अग्रवाल को अभी SIAM Society of Indian Automobile Manufacturers का प्रेसिडेंट अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। ठीक है भाई, आगे देखिएगा। IndusInd Bank approved reappointment of whom as the managing director and CEO for 3 years. IndusInd Bank ने किसे 3 साल के लिए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में फिक्स फिर से नियुक्त करने की मंजूरी दी। सब ये नई न्यूज चल रही है भाई, ठीक है, ये आज की न्यूज ही समझिए क्योंकि 9 नंबर के बाद से सब आज की न्यूज है। ये सुमंत कथपालिया है। ओके, तो सुमंत कथपालिया, तो ये हमारी कितनी आज हम लोगों ने न्यूज देखी यहां से अभी तक देखें कुछ नंबर 10 से, ये एक इंश्योरेंस का कोलैबोरेशन है, ये एक मैरीटाइम एक्सरसाइज रही थी, ठीक है, ये अपॉइंटमेंट है मेंबर का आईआरडीआई का, या एसआईएएम के अध्यक्ष का अपॉइंटमेंट रहा, ये मेरे दोस्त इंडसइंड bank के एमडी एंड सीईओ का अपॉइंटमेंट रहा सुमंत कथपालिया। अगला सवाल, medication safety. Okay, medication safety is the theme of World Patient Safety Day, it is observed on which day? ये किस दिन मनाया जाता है? ये किस दिन मनाया जाता है मेरे भाई? वर्ल्ड पेशेंट सेफ्टी डे ये प्रत्येक वर्ष आपका 17 september को मनाते हैं और इसका विषय याद रखना मेडिकेशन सेफ्टी। ओके, अगला सवाल, International Equal Pay Day is observed on which day? अंतरराष्ट्रीय समान वेतन दिवस, अंतरराष्ट्रीय समान वेतन दिवस ये कब मनाया जाता है दोस्तों? अंतरराष्ट्रीय समान वेतन दिवस ये आपका दोस्त 18 september को मनाते हैं, एटीन ऑफ september को इंटरनेशनल इक्वल पे डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है, इंटरनेशनल इक्वल पे डे। क्लियर है भाई? आगे बढ़ते हैं, ठीक है, अब बढ़ते हैं आज की इंपॉर्टेंट न्यूज की तरफ। पहली न्यूज देखिएगा, एयर इंडिया ने अभी क्या किया है, अपना एक ट्रांसफॉर्मेशन प्लान लॉन्च किया है। खुद का जो एक ट्रांसफॉर्मेशन प्लान है वो यहां पर लॉन्च किया है। इनका टारगेट है वर्ल्ड क्लास एयरलाइन बनना। अब वर्ल्ड क्लास एयरलाइन बनने के लिए आने वाले 5 सालों में इन्होंने जो टाइटल यहां पर दिया है अपने प्लान को, उसका नाम है विहान। विहान डॉट ए आई। असल में विहान एक संस्कृत शब्द है जिसका मतलब होता है एक नए युग की शुरुआत। ओके, तो जो सीईओ है इसके कैम्पबेल बे हैं, ये नाम याद रख लेना। विहान एक संस्कृत शब्द है जिसका मतलब होता है एक नए युग की शुरुआत। ओके, और विहान डॉट ए आई ये इनका एक ट्रांसफॉर्मेशन प्लान है एयर इंडिया का, आने वाले 5 सालों में वर्ल्ड क्लास एयरलाइन बनना है। ओके, वर्ल्ड क्लास एयरलाइन बनना है। क्लियर है भाइयों?
डन, आगे देखना अगला न्यूज। सेज रिपब्लिक, ये चेक गणराज्य, ओके, चेक गणराज्य की एक लेडी, इनका नाम है लिंडा, ओके, इनका नाम क्या है? लिंडा, लिंडा फ्रुहु विर्टोवा, ओके, लिंडा फ्रुहु विर्टोवा, विर्टोवा। तो ये जो चेक गणराज्य की लिंडा फ्रुविर्टोवा है, इन्होंने मांगडा, किनको बोलते भाई? मैगडा, मैगडा लिटेन को हरा दिया पोलैंड के। तो पोलैंड की मैगडा लिटेन को हराकर चेक गणराज्य की लिंडा फ्रुविर्टोवा ने चेन्नई ओपन डब्ल्यूटीए टाइटल अपने नाम किया। Okay, Chennai open WTA women tennis association 250 title अपने नाम किया। ये इवेंट का नाम है Chennai open WTA 250 title. Okay, जीता किसने? लिंडा ने जीता है मैगन लिटन को हराकर, ऐसे याद रखना, लिंडा ने जीता है मैगडा को हराकर। Fine, this was the first, this was her first tour title, ये इनका पहला, लिंडा का पहला ये टूर खिताब रहा था, याद रखना, लिंडा का पहला ये टूर खिताब रहा था। डबल्स में top seeded Canadian Brazilian pair, भाई कनाडा और ब्राजील का एक प्लेयर है, पेयर, कनाडा और ब्राजील की एक जोड़ी है, उन्होंने ये टाइटल अपने नाम किया था। गैब्रिएला, ओके, इनका नाम है गैब्रिएला डाब्रोवस्की, डाब्रोवस्की, ओके, तो गैब्रिएला डाब्रोवस्की और लुइसा स्टेफनी, ओके, ये कैनेडियन ब्राजीलियन पेयर है, इन दोनों का नाम याद रखना है। इन दोनों ने डबल्स जीता। किसको हराया था? रशिया और जॉर्जिया की एक रही थी एना ब्लिनकोवा और नटेला जाला मिदजे, ओके, इनको हराया था। तो ये नाम रीड कर लेना डबल्स का, ठीक है। सिंगल्स का पहली प्रायोरिटी आपको देनी। लिंडा ने मैगडा को हराकर यहाँ पर ड-, चेन्नई ओपन डब्ल्यूटीए 250 टाइटल अपने नाम किया है, ठीक है भाई, डन। अब इसके बारे में समझते हैं। 2022 का जो चेन्नई ओपन है, या you can Chennai open एक प्रोफेशनल वीमेन टेनिस टूर्नामेंट है जो कि आउटडोर हार्ड कोर्ट पे खेला जाता है। किस पे? हार्ड कोर्ट पे, ओके। 2022 का जो डब्ल्यूटीए टूर है, a part of 2022 WTA, this tournament marked the return of WTA tournament in India for the first time since 2008. 2008 के बाद से डब्ल्यूटीए टूर्नामेंट भारत का अब लौट कर आया, ओके। डब्ल्यूटीए टूर्नामेंट भारत में रहा है, women tennis association tournament, fine. और ये चेन्नई ओपन रहा जो कि हार्ड कोर्ट पे रहा। वीमेन्स सिंगल, वीमेन्स डबल किसने जीता, आई होप क्लियर होगा। गवर्नमेंट ने अभी हाल फिलहाल एक डायबिटीज, डायबिटीज ड्रग लॉन्च किया, इसका नाम है स्टैगलिप्टन, ओके। सरकार ने मधुमेह की दवा जो लॉन्च करी इसका नाम है सीता, सीता ग्लिप, अरे बाप रे बाप, सिटैगलिप्टन। आप इसको हिंदी में मत जाओ मेरे भाई, इसको आप पहले ऐसे पढ़ो, सिटैगलिप्टन, ओके, सिटैगलिप्टन, सिटैगलिप्टन, ठीक है। ग्लिप्टन भी पढ़ सकते हो, सीटाग्लिप्टन, या जैसे हिंदी दिख रही है, बट मेरे को हिंदी में मैंने एक बार पढ़ा नहीं है, मैं एक बार इसको और देख लूँगा। अभी के लिए इसको सिटाग्लिप्टन याद रख लो।
ये जो pharmaceutical and medical device bureau of India है, okay, pharmaceutical and medical device bureau of India ने इसका न्यू वेरिएंट लॉन्च किया है, ये सीता ग्लिप्टन का, ओके, और इसके कॉम्बिनेशन का अक्रॉस दी जन औषधि केंद्र। अब जन औषधि केंद्र समझो, ये जो प्रधानमंत्री जन औषधि योजना है इसके तहत जो प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र बनाए जाते हैं, ओके, इन केंद्र पर ये अवेलेबल रहेगी मेडिसिन, ओके, ये मेडिसिन जिसका नाम क्या है, सीताग्लिप्टन, ओके, इसका नाम याद रख लेना। फाइन, किसके लिए ये? तो ये मधुमेह के लिए। बजरंग पूनिया ने भारत के लिए ब्रॉन्ज मेडल जीता है वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में। अब इंपॉर्टेंट ये कि ये वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप होकर रही है, तो ये जो वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप है ये सर्बिया के बेलग्रेड में है, बेलग्रेड में चल रही है, और बजरंग पूनिया ने भारत के लिए ब्रॉन्ज मेडल जीता। ये इस इवेंट में भारत का दूसरा मेडल है। इससे पहले विनेश फोगाट ने भी भारत के लिए मेडल जीता है। समझते हैं, बजरंग पूनिया इन्होंने भारत के लिए ब्रॉन्ज मेडल जीता है 65 केजी कैटेगरी में, ओके, पैंसठ केजी कैटेगरी में वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में। वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप मतलब सर्बिया का बेलग्रेड। इसके अलावा इन्होंने हराया किसको था? तो प्यूर्टो रिको के, जो प्यूर्टो रिको के सेबेस्टियन है, सेबेस्टियन रिवेरा, इनको हराकर ये इन्होंने अपने नाम किया था। ये पूनिया का चौथा मेडल है चैंपियनशिप में। इससे पहले इन्होंने ये जो जर्नी स्टार्ट की थी वो 2013 में की थी ब्रॉन्ज के साथ, फिर यहाँ पर वो सिल्वर मेडल जीते थे 2018 चैंपियनशिप में, उसके बाद फिर एक और ब्रॉन्ज मेडल जीते थे 13, 18 और 19, इसमें तीन मेडल जीते थे। इस बार इनका ये चौथा मेडल रहा है। Okay, now he has four championship medal, this is India second medal. ये भारत का दूसरा मेडल है इस वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में, ऑनगोइंग वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में, क्योंकि विनेश फोगाट है, इन्होंने 53 केजी कैटेगरी में भारत के लिए पहले से मेडल जीत लिया है। क्लियर है भाइयों? आगे देखना, हिंदी में भी इसको पढ़ लीजिएगा। यूएसएड और यूनिसेफ ने एक दूर से नमस्ते शीर्षक से दूरदर्शन और यूट्यूब श्रृंखला लॉन्च की है। मतलब एक तरीके से ये समझ लीजिए कि एक इवेंट होगा, एक समय है निश्चित यहाँ पर, और ये जो यूएसएड और यूनिसेफ दोनों ने मिलकर दूरदर्शन और एक यूट्यूब कार्यक्रम शुरू किया है। ओके, दूरदर्शन यूट्यूब कार्यक्रम का नाम है दूर से नमस्ते। क्या नाम है बेटा? दूर से नमस्ते, ये नाम याद रखना, दूर से नमस्ते। तो दूर से नमस्ते एक टेलीविजन सीरीज है जो कि हेल्दी बिहेवियर को प्रमोट करेगा पोस्ट पेंडेमिक वर्ल्ड। और ये जो प्रोग्राम होगा टेलीकास्ट होगा हर एक संडे को सुबह 11 बजे से 12 बजे तक ये चलने वाला एक घंटे का ये कार्यक्रम रहेगा दूर से नमस्ते। तो यूएसएड और यूनिसेफ ने दोनों ने मिलकर इस दूरदर्शन और यूट्यूब कार्यक्रम को शुरू किया, इसका नाम है दूर से नमस्ते। ओके, दूर से नमस्ते। Next, India drop to ranking in global crypto adoption index. अब ग्लोबल जो क्रिप्टो एडॉप्शन इंडेक्स है उसमें भारत को दो स्थान का घाटा हुआ है। ओके, अब मैं पहले तो आपको रैंकिंग दिखा देता हूं, आपके खुद समझ में आ जाएगा कि भारत किस नंबर पे और देश किस नंबर पे है। इस रैंकिंग को देखना, ओवरऑल इंडेक्स रैंकिंग में देखें तो वियतनाम पहले नंबर पे है, दूसरे पे फिलीपींस है, ओके, तीसरे पे यूक्रेन है, भारत चौथे नंबर पे मेरे भाई है, यूनाइटेड स्टेट फिफ्थ नंबर पे खिसक गया, पाकिस्तान छठे पर है, ब्राजील सातवें पे है और थाईलैंड इसमें आठवें पे है। तो अगर हम लोग देखें तो वियतनाम पहले पे और अपना प्यारा भारत मेरे दोस्त चौथे नंबर पे इसमें, इस रैंकिंग में। फाइन, अब समझते हैं। India fell from second to fourth spot, Bharat दूसरे से चौथे नंबर पे खिसक गया है 2022 के ग्लोबल क्रिप्टो अडॉप्शन इंडेक्स में, और इस रैंकिंग को जारी किया चैनलिसिस ने, चैनलिसिस ने, ओके, क्रिप्टो एनालिटिक्स फर्म है चैनलिसिस के द्वारा 2022 का ग्लोबल क्रिप्टो अडॉप्शन इंडेक्स जारी किया गया था और भारत दूसरे से चौथे नंबर पे आ गया, जबकि जो वियतनाम है ये क्रिप्टो करेंसी अडॉप्शन में पहले नंबर पे रहा है, ओके, पहले नंबर पे वन इसका स्कोर रहा था, इंडिया का स्कोर पॉइंट सिक्स सिक्स थ्री रहा था और पॉइंट सिक्स सिक्स थ्री के साथ भारत चौथे नंबर पे इस इंडेक्स में रहा है। क्लियर है भाइयों? डन। टॉप फाइव याद रख लेना, भारत की रैंकिंग याद रख लेना, ये सारी याद रख लेना, ठीक है भाई। एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए यार दोस्तों, आज आज थोड़ा जल्दी नहीं हो रहा है क्या सेशन? बेटा आधी रोटी पे दाल लेते हो ना तभी दिमाग खराब होता है, ठीक है। शुरुआत से सेशन देखोगे, मैं पहले ही बोल चुका हूँ, आई एम नॉट फिट यार, ठीक है। मैं आज सेशन सिर्फ इसलिए ले रहा हूँ कि मेरे लिए दो दिन का Current Affairs एक साथ पढ़ाना बड़ा टफ होगा और तुम्हारे लिए टफ होगा, नहीं तो today I am on leave, okay, leave पर हूँ भाई। सिर्फ सेशन लेने का पर्पज ये है कि मेरे लिए दूसरे दिन ज्यादा बर्डन ना हो और तुम्हारे लिए भी दूसरे दिन ये ना हो कि इतना लोडेड सेशन हो, ठीक है। नहीं तो तुम, मेरे को तो क्या दिक्कत है, मैं अगले दिन आऊंगा, मैं एमसीक्यू पंद्रह की जगह तीस ले आऊंगा, मेरे को पढ़ाने में दिक्कत नहीं होगी मेरे भाई, लेकिन तुम्हारे लिए फिर यही होगा हल्ला काट दोगे बैठ के, अरे सर इतना सारा एक दिन में कैसे करें। तो थोड़ा ना प्लीज यार ज्ञानबाजी मत दिया करो कमेंट में, जो एक दो महानुभाव है मिल रहा है उसको जरा समझो यार, ठीक है। sbi ग्लोबल फैक्टर, इस ये अब sbi की हंड्रेड परसेंट ओन्ड सब्सिडरी है। sbi ग्लोबल फैक्टर जो है इसमें शत प्रतिशत हिस्सेदारी sbi ने खरीद ली है। अब शत प्रतिशत हिस्सेदारी खरीदी मतलब कितनी हिस्सेदारी, लगभग चौदह प्रतिशत हिस्सेदारी और इसने यहां पर खरीद ली है, ठीक है। तो sbi ग्लोबल फैक्टर लिमिटेड, जो ये sbi ग्लोबल फैक्टर लिमिटेड है, ये sbi की हंड्रेड परसेंट शत प्रतिशत सब्सिडरी बन गई है। इसमें चौदह प्रतिशत की हिस्सेदारी sbi ने खरीद ली है। अब ये चौदह प्रतिशत लगभग है, कुल मिलाकर thirteen point eight two percent हिस्सेदारी है, जिसमें सिडबी से इतनी खरीदी है, महाराष्ट्र bank ऑफ महाराष्ट्र से इतनी खरीदी है, यूनियन bank ऑफ इंडिया से इतनी खरीदी है। तो कुल मिलाकर यहां पर ये जो टोटल हिस्सेदारी है thirteen point eight two percent की हिस्सेदारी रही है। sbi ने इसके लिए thirteen point four two percent के लिए लगभग, देखो यार ये यहां पर थोड़ा सा गड़बड़ है, यहाँ फोर टू लिखा हुआ है, ठीक है। ये थर्टीन पॉइंट इस, इसके लिए समझ लो कि इसके लिए पे कितना किया है, sixty seven point eight four crore, लगभग अड़सठ करोड़ रुपए इसके लिए sbi ने पे करे हैं। फाइन, तो ये sbi ग्लोबल फैक्टर लिमिटेड है, अब hundred percent owned, hundred percent owned sbi subsidiary है। ये एक नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है जो कि डोमेस्टिक और एक्सपोर्ट फैक्टरिंग सर्विसेज प्रोवाइड करता है, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं।
इंडस्ट्रियलिस्ट स्वाति पीरामल, इनको अभी टॉप फ्रेंच ऑनर दिया गया था। अभी एक फ्रेंच ऑनर एक व्यक्ति को और दिया गया था, मतलब जो ये फ्रेंच ऑनर है, फ्रांस का, फ्रांस का जो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, उससे भी एक व्यक्ति को और सम्मानित किया गया था। उस व्यक्ति का नाम बता सकते हो मेरे को कमेंट में, ठीक है। अभी जैसे ये उद्योगपति जो स्वाति पीरामल है, इनको फ्रांस का सर्वोच्च सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है। तो prominent Indian scientist and industrialist Swati Piramal, okay, इनको फ्रांस का जो टॉप सिविलियन ऑनर है उससे सम्मानित किया गया, जिनका कंट्रीब्यूशन रहा है in the field of business, industry, science, medicine towards Indo French ties, जो भारत और फ्रांस के बीच में जो संबंध उन्हें मजबूत करने में जिनका कंट्रीब्यूशन रहा है, उसके लिए इनको सम्मानित किया गया। ऑनर का नाम याद रख, मतलब सम्मान जो है ये प्रेसिडेंट जो इमैनुअल मैक्रोन है उनके बिहाफ पर ये दिया गया है, Chevalier de la Legion d'Honneur या फिर Knight of the Legion of Honour, okay, Knight of the Legion of Honour, ये याद रखना। शशि थरूर को भी अभी सम्मानित किया गया था, इनका नाम भी याद रखना। इट इज क्रिएटेड इन 1802, 1802 में इसको क्रिएट किया गया था, नेपोलियन बोनापार्ट ने इसको क्रिएट किया था। Swati Piramal is also recipient of Padma Shri, इनको जो इंडिया का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर में से एक है पद्मश्री मेरे दोस्त, ठीक है, उससे भी सम्मानित किया। बस भारत में भारत रत्न हाईएस्ट है, उसके बाद आता है आपका पद्म विभूषण, फिर पद्म भूषण और फिर पद्मश्री, ओके, जो हाईएस्ट ऑनर है उनमें से एक है पद्मश्री, इससे स्वाति पीरामल को भी सम्मानित किया जा चुका है, ओके। सिंगापुर सेंट्रल bank ने जो इंडिया का IFSC International Financial Service Centre Authority है, इसके साथ अभी फिनटेक इनोवेशन के क्षेत्र में काम करने के लिए समझौता किया है। अभी ये सिंगापुर का जो सेंट्रल bank है, ओके, और आईएफएससी है, ये कोलैबोरेशन इंपॉर्टेंट बनेगा हमारे लिए। तो जो मॉनेटरी अथॉरिटी ऑफ सिंगापुर है, या ये सिंगापुर का केंद्रीय bank, monetary authority of Singapore मतलब सिंगापुर का केंद्रीय bank. तो जो मॉनेटरी अथॉरिटी ऑफ सिंगापुर है और जो आईएफएससी है, International Financial Service Centre Authority है, इन दोनों ने अभी एक फिनटेक कोऑपरेशन एग्रीमेंट साइन किया, okay. Fintech cooperation agreement, fintech technology के ऊपर काम किया जाएगा, ठीक है। तो ये फिनटेक कोऑपरेशन एग्रीमेंट एक, एक दूसरा एक दूसरे को यहाँ पर फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में कोऑपरेशन पे काम करेगा। असल में ये जो आईएफएससी है, International Financial Service Centre Authority है, ये एक यूनिफाइड अथॉरिटी है किस चीज के लिए? For development and regulation of financial product. तो जो फाइनेंशियल प्रोडक्ट है, फाइनेंशियल सर्विसेज है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, in International Financial Service Centre, okay, जरा ध्यान समझना, जो IFSC International Financial Services Centre है, यहां पर जो भी फाइनेंशियल प्रोडक्ट है, फाइनेंशियल सर्विसेज है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, उनके डेवलपमेंट और रेगुलेशन का काम करता है International Financial Service Centre Authority, okay. IFSC में इन सभी चीजों के डेवलपमेंट के लिए काम करता है आईएफएससी है, ओके।
और ये जो है आईएफएससी ये कहां पर है? Gujarat international finance tech city Gandhinagar में। ओके, इसको जरूर याद रखना मेरे भाई, ठीक है। कहां पर है? Gujarat international financial tech city Gujarat Gandhinagar. Fine. GIFT IFSC is the maiden international financial service centre in India. I hope clear होगा। और आईएफएससीए जो है, ये आईएफएससी की बात हो रही है, आईएफएससी यहां पर है। और आईएफएससीए जो है ना, इसका हेडक्वार्टर बिल्डिंग की अभी आधारशिला रखी गई है। वो मुझे बता सकते हो कमेंट बॉक्स में कहां पर इसकी आधारशिला रखी गई है? कमेंट में इसकी आधारशिला कहां पर रखी गई है मोदी जी के द्वारा। ओके, अगला देखना, एनएचआरसी चेयरपर्सन, इनका नाम है अरुण कुमार मिश्रा। देखो पहले यहां पर पढ़ा देता हूं मैं। एनएचआरसी मतलब national human right commission of India. National human right commission of India के जो चेयरपर्सन है इनका नाम है अरुण कुमार मिश्रा। ओके, अरुण कुमार मिश्रा। अब इन अरुण कुमार मिश्रा को, अरुण कुमार मिश्रा को क्या बनाया गया है? गवर्नेंस कमेटी, जो एशिया पैसिफिक फोरम है उसकी गवर्नेंस कमेटी का मेंबर बनाया गया। बस इतनी न्यूज हमें याद रखनी है कि एनएचआरसी के जो चेयरपर्सन है अरुण कुमार मिश्रा, इनको जो Asia Pacific forum governance committee है उसका मेंबर नियुक्त किया गया है। ओके, इनको इसके अलावा जो global alliance on national human right institution bureau है, global alliance of national human right innovation bureau है, इसका भी यहां पर मेंबर नियुक्त किया गया। क्लियर है भाई? डन। I hope यार क्लियर होगा इतना सभी के, ठीक है। ये दो के मेंबर बन गए यहां पर। है कौन ये? एनएचआरसी के चेयरपर्सन है। एनएचआरसी की स्थापना 1993 में हुई थी, हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली में लोकेटेड है। क्लियर? प्रणय मंडल, सर ये तो कितनी बार पढ़ चुके हैं। असल में है क्या कि जो सीएसबी bank के ये एमडी एंड सीईओ तो थे, बट ये इंटरिम थे, ओके, टेम्परेरी थे। राइट now इनको तीन सालों के लिए अपॉइंट कर दिया गया है। तो Pralay Mondal has been appointed regular managing director CEO of CSB bank. तो सीएसबी bank के एमडी एंड सीईओ गए प्रलय मंडल। जो ये सीएसबी bank है ये 26 नवंबर 1920 को बना था। ओके, इसका हेडक्वार्टर जरूर याद रखना, केरल के त्रिशूर में इसका मुख्यालय है। कहां पर इसका मुख्यालय? केरल के त्रिशूर में इसका मुख्यालय स्थित है, इसका हेडक्वार्टर लोकेटेड है। ठीक है भाई। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने क्या किया है, देखो आप समझना, जितने भी जो आप लोग देखते होंगे अक्सर इलेक्शन जब होते हैं, जब चुनाव होते हैं तो बीएलओ बनाए जाते हैं, ब्लॉक लेवल ऑफिसर। ओके, अभी ब्लॉक लेवल ऑफिसर क्या होते हैं, ठीक, सॉरी बूथ ले, बूथ लेवल ऑफिसर की जो इलेक्शन होते हैं उस दौरान जो बूथ बनाई जाएंगी उनके लिए ऑफिसर बना दिए गए। सारा का सारा चुनाव ये देखेंगे तो सरकारी जो कर्मचारी होते हैं उन्हीं को यहाँ पर बूथ लेवल ऑफिसर बनाया जाता है। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने अभी एक बीएलओ ई पत्रिका जारी करी है। तो ये जो बीएलओ है इनको पूर्ण ज्ञान मिले इसके लिए बीएलओ ई पत्रिका जारी कर दी है to establish direct communication with the booth level officer. अब ये जो मैगजीन होगी ये इंग्लिश और हिंदी और रीजनल लैंग्वेजेस में अवेलेबल होगी। इसकी जो थीम रहेगी उसमें जो सब्जेक्ट रहेंगे वो ईवीएम वीवीपीएटी ट्रेनिंग हो गई जैसे, ठीक है, पोलिंग बूथ के बारे में हो गई, यहाँ पर पोस्टल बैलेट फैसिलिटी के बारे में हो गई, यूनिक वाटर अवेयरनेस इनिशिएटिव हो गए, ये सारे इस पत्रिका में मिलेंगे। तो बीएलओ के लिए जो बूथ लेवल ऑफिसर है उनके लिए बीएलओ ई पत्रिका यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा जारी की गई है। Election commission of India. Okay, next, फॉर्मर राष्ट्रपति जो अपने थे रामनाथ कोविंद साहब, इन्होंने किताब जारी करी है। रामनाथ कोविंद साहब ने जो किताब जारी करी उसका नाम है Ambedkar and Modi. Okay, Ambedkar and Modi reformers ideas performers implementation. Okay, Ambedkar and Modi reformer ideas performer implementation, इस किताब को रामनाथ कोविंद जी के द्वारा लॉन्च किया गया था। ये जो बुक है इसको जो कंपाइल किया गया, इस बुक को कंपाइल किया है ब्लू कार्ट डिजिटल फाउंडेशन के द्वारा। ओके, तो ये जो ब्लू कार्ट डिजिटल फाउंडेशन है उसके द्वारा इस बुक को कंपाइल किया गया। ओके, और बुक का नाम याद रखना Ambedkar and Modi reformer idea performer implementation. Okay, reformer idea performer implementation. Clear है भाई? ये रहा ओवरऑल सेशन। आज छोटा सेशन रखा है बट न्यूज वाइज आपको कहीं पर भी कोई कटौती नहीं मिलेगी। हम लोगों ने देखो आज कल के 9 एमसीक्यू और आज हम लोगों ने 16 एमसीक्यू करे हैं, तो 7 तो एमसीक्यू में हम लोगों ने न्यूज कवर कर ली, क्योंकि तुम लोगों को यही रहता है ना सर छोटा सेशन न्यूज नहीं है, तो भाई आज न्यूज भर भर के हैं। 1 2 3 13 न्यूज यहाँ से कवर हो गई मेरे भाई, 7 एमसीक्यू से हम लोगों ने कवर कर दी, तो लगभग 20 न्यूज आपकी कवर हो गई है। आज छोटा सेशन है बट इफेक्टिव है, इसको कवर करना, ठीक है। बाकी आज मैं आपको कुछ भी कनेक्ट करके नहीं पढ़ाया हूँ, कल का सेशन होगा हेल्थ सही रहती, कल कनेक्ट करके पढ़ाऊँगा मेरे भाई, नहीं तो एक दो दिन का मेरे को टाइम दो, जब तक रिलीफ मिलता है तब तक, ठीक है। और बाकी आप लोगों से मेरी गुजारिश है, बाकी किसी भी बैच में आपको एडमिशन लेना है, ठीक है, चाहे मेरा वॉरियर बैच हो, चाहे भाई कोई भी bank महापैक हो, अभी भी स्टोर पे डबल वैलिडिटी दिख रही है, सिक्स प्लस सिक्स वाला bank महापैक कभी भी हट सकती है, 12 मंथ के साथ 12 मंथ वाला bank महापैक 24 मंथ के साथ मिल रहा है, ठीक है। इतने में मिलेगा आपको ये, जाकर आप एनरोल करा सकते हो। जो bank इंश्योरेंस के लिए जा रहे हैं उनके लिए bank महापैक, जो bank इंश्योरेंस के साथ साथ रेगुलेटरी बॉडी के लिए जा रहे हैं उनके लिए bank महापैक प्लस, और जो मेरे भाई bank के लिए जा रहे हैं वो bank महापैक, जो bank इंश्योरेंस और plus regulatory body bank Mahapack plus, जो bank और ssc दोनों के लिए जा रहे हैं, ओके, वो फिर लेना अड्डा का महापैक। कोड याद रखना अपने भाई का Y one six eight, test series e book printed book के लिए कोड है Y one six eight S code. Okay, bye bye, take care, Radhe Radhe दोस्तों।